झारखंड चुनाव के बाद सबकी नजरें बिहार और दिल्ली के चुनाव पर थी। इसके दो कारण थे, एक कि भाजपा और जदयू का समीकरण क्या होगा, दूसरा महागठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी राजद, जो कि बिहार में अपना चेहरा लेकर सी एम उम्मीदवार का तेजस्वी यादव को आगे बढ़ रही है और Congress को पिछली सीट पर बिठा रखी है। आपको बता दें कि राजद भले ही बिहार में अगली सीट पर बैठी है, मगर झारखंड में उसने पिछली सीट ली थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से राजद एकमात्र सीट जीतकर आई और सदन में उसे रिप्रेजेंटेशन भी मिला और उसे एक मंत्रालय भी मिला, यह साबित करता है कि राजद का जो राजनीतिक दाव है वो इन राज्यों में भी बढ़ेगा। आपको बता दें कि दिल्ली पर सबकी नजर थी। दिल्ली में भी Congress से राजद ने पहले ही दबाव डाल दिया था कि सीटें हमें चाहिए। इसके दो कारण थे, एक Lalu प्रसाद का जो मुस्लिम यादव समीकरण था उसे लेकर दिल्ली जाना, दूसरा कहीं ना कहीं बिहारी जो समाज के लोग रहते हैं, पूर्वांचल के लोग जो दिल्ली में रहते हैं, उन्हें लुभाने के लिए Congress भी चाहेगी कि राजद के प्रत्याशियों को मौका मिले। यही काम जदयू भी चाहती है, मगर अभी उसका भाजपा के साथ समीकरण नहीं बन पाया है। इसी समीकरण को आगे ले जाते हुए आज सीटों का अनाउंसमेंट भी हो गया है। दिल्ली में राजद और Congress का गठबंधन काम करेगा। हालांकि Congress की स्थिति दिल्ली में बहुत अच्छी नहीं है, मगर राजद को जो सीटें मिली हैं, इतना जरूर लग रहा है कि जिस तरह से सीमा, खासतौर पर पूर्वांचल का जो प्रभाव रहा है इन सीटों पर, उस वजह से राजद को फायदा हो सकता है। दिल्ली में सीटों का समीकरण कुछ इस प्रकार है। सत्तर सीटों में से Congress ने अपने लिए छियासठ सीटें रखी हैं। इसमें से चार सीटें जो बचती हैं उसे राजद को दे दिया है। इसके अलावा इस गठबंधन में कोई नहीं है। बात चल रही थी कि एन सी पी को भी इसमें शामिल किया जा सकता है, मगर एन सी पी ऐन मौके पर पलटी मार गई। अब बताया जा रहा है कि जैसा कि news bihar और bharat live ने भी आपको बताया था कि हमने प्रिडिक्शन किया था कि बुरारी, किरारी और पालम, इन तीन जगहों पर तो राजद को मिलना तय लग रहा है। इसके अलावा उत्तम नगर में भी राजद को अपना उम्मीदवार उतारने का मौका दे रही है Congress. और इस समीकरण को देखते हुए इतना जरूर लग रहा है कि Congress को भले ही दिल्ली में बहुत फायदा नहीं हो, मगर जिस तरह से राजद वहां चुनाव लड़ने जा रही है, जिस गठबंधन में लड़ने जा रही है और जिस तरह से पूर्वोत्तर का खासतौर पर पूर्वांचल के लोगों का वहां दबदबा है, ये तो हो सकता है कि शायद मनोज तिवारी और केजरीवाल दोनों को झटका लग सकता है इस बार राजद की तरफ से।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर प्रतिभा प्रोत्साहन परीक्षा दो हज़ार उन्नीस। शिखर करियर इंस्टीट्यूट, पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।